हम देख रहे हैं जैसे Laadli Behna Yojna का ही है तो वो मुझ, मुझे वो योजना बिल्कुल पसंद नहीं है।
फ्री फ्री पढ़ाई दे के तुम करोगे क्या? जब तुम जॉब ही नहीं दोगे ग्रेजुएशन के बाद क्या करेगा युवा?
मेरे हिसाब से रीजनल पार्टी की बहुत आवश्यकता है क्योंकि जो बीजेपी और कांग्रेस है उनको मालूम है कि हमारे अलावा कोई है नहीं।
हम जब से पैदा हुए हैं हमने सिर्फ़ और सिर्फ़ एक सरकार का राज देखा है। हमने दूसरी सरकारों के राज केवल किताबों में पढ़े हैं या किसी और के अपने पापा अपने दादाओं के मुँह से सुना है।
तो उसको जब पता चला कि हम लोग मुसलमान हैं तो उसने वहीं चाय फेंक के और मतलब इतना गंदा गंदा बोल के चला गया।
Newslaundry की टीम पिछले कई दिनों से Madhya Pradesh के अलग अलग हिस्सों में घूम रही है और आज हमारा कारवां राजधानी Bhopal में पहुंचा है। यहाँ हमें कुछ young voters मिले, जिनमें से बहुत सारे first-time voters भी हैं। तो इनसे बात करते हैं, जानते हैं कि इनके आसपास का माहौल कैसा है, इनके लिए क्या अच्छा है, क्या बुरा है, आने वाले सत्रह तारीख को ये किन मुद्दों पे वोट डालेंगे। इस इलेक्शन में आप किन मुद्दों पे वोट डालेंगे?
एम्प्लॉयमेंट मतलब जितना हम लोग को मालूम है कि Madhya Pradesh में एम्प्लॉयमेंट का बहुत एक बड़ा इशू है।
एम्प्लॉयमेंट।
तो मेरा ये एक मेन मुद्दा रहेगा कि जो आने वाली गवर्नमेंट है वो हमारी हमारे मतलब state में और ज़्यादा हमारे लिए वो अपॉर्चुनिटीज़ मतलब प्रोवाइड करे ताकि हम लोग और हम लोग को भटकना ना पड़े ना।
अ, मेरा मुद्दा तो हेल्थ एजुकेशन तो है ही पर साथ में जो अ, मतलब जो माहौल है हमारे यहाँ अभी पता नहीं क्यों लेकिन अभी जो धार्मिक जो ये भावनाएँ एक दूसरे की बहुत ज़्यादा बढ़ गई हैं मतलब ये कम होनी चाहिए। मुझे जो गवर्नमेंट ये खेल रही है धर्म को लेके तो मुझे लगता है ये सब कम होना चाहिए।
मेरा अहम मुद्दा तो वही एजुकेशन है। फ्री फ्री पढ़ाई दे के तुम करोगे क्या? जब तुम जॉब ही नहीं दोगे ग्रेजुएशन के बाद क्या करेगा युवा? गवर्नमेंट जॉब की तैयारी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करके क्या कर लेगा? कोई चांसेस है? वो तो भीड़ है, भेड़ चालें चली जा रही है। कोई प्राइवेट सेक्टर में युवा के लिए कोई ऐसा नहीं है कि अच्छी सैलरी पे जॉब मिल सके, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है।
तो हम वो सारे बेसिक फैसिलिटीज़ जो हमें चाहिए जैसे हेल्थ हो गया या रहने के लिए घर हो गया या जो भी जितनी भी ज़रूरतें हैं वो हम तभी पूरा कर पाएँगे जब हमारे हाथ में पैसा होगा और पैसा तभी आएगा जब हमारे पास रोज़गार होगा। तो रोज़गार एक मेरे लिए जो एक बेसिक क्राइटेरिया रहेगा इस बार वोट देने के लिए।
अच्छा, आ, लाडली योजना जो आपके state में अभी लॉन्च हुई है, पिछले चार पाँच महीने से चल रही है, तो क्या आपको लगता है कि ये बस वोट के लिए है या सच में महिलाओं को empower करने के लिए है?
मुझे ऐसा लगता है ये सिर्फ वोट के लिए है। एम्प्लॉयमेंट के लिए होता तो उनको कुछ काम देकर भी पैसा दिया जा सकता था ना। ज़रूरी थोड़ी ना है कि घर में बैठे हैं और उनको तुम पैसे दे रहे हो। अगर उनको कोई काम दे के अगर पैसे दे तो वो एम्प्लॉयमेंट पे जाता है। इससे वुमेन empower कैसे हो रही है? उनको तो घर बैठे पैसा मिल रहा है और ज़्यादातर जगह पे तो जो वुमेन्स को जो पैसे मिल रहे हैं वो उनके पति खा रहे हैं, उनके बच्चे खा रहे हैं, उनको तो मिल ही नहीं पा रहा है।
हम देख रहे हैं जैसे Laadli Behna Yojna का ही है तो वो मुझ, मुझे वो योजना बिल्कुल पसंद नहीं है। मतलब बीजेपी गवर्नमेंट ने लाई है पर उसमें जो स्टेट जो स्टेट राजस्व जो टैक्सेशन उस पर कितना प्रभाव पड़ रहा है मतलब वो फ्री में पैसे दे रहे हैं। यदि वही पैसे वो महिलाओं को काम करके देते तो शायद वो ज़्यादा कमा लेती। जो अभी बारह सौ ले रही है, शायद वो पाँच हज़ार कमाती काम करके। इलेक्शन के बाद एक साल तक वो फ्री में सब देंगे, फिर उसके बाद वही ज़्यादा बढ़ा के, जैसे अभी पेट्रोल के रेट हम देख रहे हैं, पहले कम थे, फिर लास्ट लास्ट में बढ़ा देते हैं, फिर इलेक्शन के टाइम कम कर देते हैं।
अच्छा, पिछले कुछ समय से Madhya Pradesh में बहुत सारा धर्म के नाम पे चीज़ें हो रही हैं, जैसे कि लोगों को रिलीजियस आइडेंटिटी के नाम पे उनके उनको अटैक किया जा रहा है, उनको टारगेट बनाया जा रहा है। तो ये सब देख के कैसा लगता है?
इसे देख के तो बहुत बुरा लगता है क्योंकि संविधान हमें कहता है कि हमारा भारत एक धर्मनिरपेक्ष देश है। पर धर्म के नाम पर पिछले आठ सालों में और ज़्यादा अगर हम और पीछे जाए तो पिछले तीन दशकों में जो देश की राजनीति में बदलाव आया है धर्म के नाम पे, वो बहुत ही हानिकारक है। इससे ना केवल समाज बढ़ रहा है बल्कि लोगों के मन में भी जहर बढ़ रहा है। छोटे छोटे बच्चों के मन में भी अब जहर है कि मुस्लिमों के प्रति, मुस्लिमों के साथ नहीं रहना है, ईसाइयों के साथ नहीं रहना है, सिख तो अलग हैं। जय श्री राम का जो नारा है, जय जो जय घोष बना दिया है, वो तो सभी को पता है, तो वो बच्चों के मन में भी आ रहा है। तो हम एक ऐसी पीढ़ी को पाल रहे हैं जो शायद कल हमारे देश में हम जो मध्य पूर्व में देखते हैं या एशिया के बाकी देशों में देखते हैं, शायद हो सका है कि हाल ही के कुछ सालों में हमें भारत में भी उस तरह की स्थितियाँ देखने को मिले जहाँ पे लोगों को हथियार उठाना ही पड़ेगा अगर हम इस तरीके की धर्म की राजनीति करते रहेंगे तो।
हर जगह ऐसा हो रहा है कि आपका रिलीजन कुछ हो, आप मतलब कोई क्राइम करके आएगा लेकिन उसको पहले उस रिलीजन से उसको जोड़ देते हैं कि मतलब एक टैबू है कि मुसलमान ही करेगा या यही करेगा। तो वो मैं मतलब करंट अपनी जो गवर्नमेंट है उसका एक ब्लेम कर सकती हूँ क्योंकि वो बहुत ज़्यादा रिलीजियस पॉलिटिक्स खेल रही है।
हम लोग का ऐसा हुआ था, हम लोग मार्केट में बैठे थे, चाय पी रहे थे। एक छोटा सा बच्चा आया जो ऐसे पैसे मांग रहा था, तो हम लोगों ने उससे पूछा कि चाय पिएँगे आप? तो उन्होंने उसने पहले हाँ बोला, लेकिन हम लोगों ने जब चाय ऑफ़र करी तो उसको जब पता चला कि हम लोग मुसलमान हैं तो उसने वहीं चाय फेंक के और मतलब इतना गंदा गंदा बोल के चला गया। तो अपन लोग ये देख रहे हैं कि आजकल छोटे से छोटा बच्चा मतलब अपने मन में इतना गंदा गंदा सोच लेके बैठा है दूसरों के धर्म के लिए। तो ये सबसे पहले सही करने की ज़रूरत है कि अगर कोई सरकार आ रही है तो वो सब चीज़ों को इक्वल रखे, ना कि एक पक्ष को ज़्यादा।
Madhya Pradesh में किसी और इलाके में हिंसा भड़कती है और फिर किसी उसे कहीं दूर जहाँ पे उस हिंसा को लेके लोगों को कोई मतलब नहीं है उस हिंसा से, वहाँ पे लोगों के घरों पे बुलडोजर चला दिया चलाया जाता है और ऐसे घर पे बुलडोजर चलाया जाता है जो जो घर प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत बनी थी। तो इस पे क्या कहना है आपका?
सबसे पहले तो अ, मैं कहना चाहूँगी कि जो हमारे सीएम है शिवराज सिंह, वो ऐसा लग रहा है कि वो जैसे उत्तर प्रदेश में जो हो रहा है बुलडोज़र चला रहे थे एक कम्युनिटी को टारगेट करते हुए, वैसे ही हमें कुछ Madhya Pradesh में भी देखने को मिल रहा है। कि कुछ हुआ है काम और उनके घर को तोड़ दिया गया या उसके बाजू वाला भी इफ़ेक्ट हो रहा है। मतलब मैंने देखा कि एक ही कम्युनिटी को टारगेट करने का वो है। पहले हम देखते थे कि शिवराज सिंह चौहान जो हमारे मुख्यमंत्री हैं, वो आदिवासी के साथ बैठ के खाना खा रहे हैं, मुसलमानों के साथ जा रहे हैं, मस्जिदों में जा रहे हैं, जो भी उनका कार्यक्रम हो सब कर रहे हैं। लेकिन अभी उनका वो थोड़ा चेंज हो गया है, उनका जो रवैया कह सकते हैं जो भी, वो थोड़ा बदल गया है कि अभी अब वो बुलडोजर मामा बन गए हैं। पहले उनका व्यवहार एकदम सभी के सभी धर्मों के साथ सामान्य था।
अगर लोग बदलना चाहें तो किसको देखें? क्योंकि कांग्रेस को पिछली बार लोगों ने दिया था मैंडेट, पर कांग्रेस पूरा अपना पाँच साल ही नहीं चला पाई।
जैसा कि हम सभी अभी फर्स्ट टाइम वोटर हैं तो लगभग हम 18, 20, 21 साल की उम्र के होंगे। हम जब से पैदा हुए हैं हमने सिर्फ और सिर्फ एक सरकार का राज देखा है। हमने दूसरी सरकारों के राज केवल किताबों में पढ़े हैं या किसी और के अपने पापा अपने दादाओं के मुँह से सुना है। तो मुझे ऐसा लगता है कि इस बार बदलाव की अति आवश्यकता है और अगर बदलाव चाहिए तो हमारे पास ज़्यादा कोई ऑप्शंस नहीं है। हमारे पास गिनती के एक या दो ऑप्शन है तो हमको उन दोनों में से ही कुछ एक चुनना पड़ेगा।
ऐसे में राज्य में एक रीजनल पार्टी होना कितना ज़्यादा जरूरी हो जाता है?
देखिए, जब अपन बात करते हैं सरकार की तो अगर अपोजिशन की सोचेंगे तो फिर हमारे पास या एक या तो बीजेपी आएगा या तो कांग्रेस, उसके अलावा कोई और सोच ही नहीं सकता। बीजेपी के बाद कांग्रेस ही क्यों, कोई और तीसरा भी चुन सकते हैं अपन। पर
पर कोई है ही नहीं रीजनल पार्टी, तो क्या स्टेट में अभी एक रीजनल पार्टी की बहुत आवश्यकता है?
हाँ, ज़रूरत है उसकी।
सर, मेरे हिसाब से रीजनल पार्टी की बहुत आवश्यकता है, क्योंकि जो बीजेपी और कांग्रेस है उनको मालूम है कि हमारे अलावा कोई है नहीं। तो जो बीजेपी कर रही है वो भी कांग्रेस ही कर रही है। अभी बीजेपी अगर मुफ्त की रेवड़ी जो बोल रही है दे रही है, तो कांग्रेस भी वही ऑप्शन दे रही है। अगर कोई तीसरी पार्टी रहती तो शायद से जो मुद्दे हैं उनको और अच्छे तरीके से वो लोग लाते और काम भी करते। तो मेरे हिसाब से एक रीजनल पार्टी होना चाहिए।
आपके राज्य का अहम मुद्दा क्या है और उसको मीडिया कैसे दिखा रही है या नहीं दिखा रही है?
अ, मेरे राज्य का सबसे बड़ा मुद्दा तो रोज़गार है और महंगाई है। लेकिन जो राज्य है वो अभी क्या कर रही है कि एक सरकार की बड़ाई पे बड़ाई करी जा रही है। जब भी न्यूज़ चैनल देख रहा हूँ, कोई भी न्यूज़ चैनल देख रहा देख रहा हूँ तो एक सरकार के लोग ही जा रहे हैं उधर, उन्हीं को बढ़ावा दिया जा रहा है, उनके कामों को प्रदर्शित किया जा रहा है। जबकि ऐसा नहीं है। मैं एक युवा हूँ और मुझे रोज़गार हूँ रोज़गार है, लेकिन मुझे बाहर जाना पड़ेगा क्योंकि मेरे लिए उस तरह का रोज़गार नहीं है। Bhopal जैसा शहर है जो बहुत बड़ा है, यहाँ पे एक इंडस्ट्रियल एरिया भी है, मगर उसमें उस तरह की इंडस्ट्रीज़ नहीं है कि हर प्रकार के युवा को रोज़गार मिल सके। एक बहुत बड़ा और महंगाई, अभी मैं परसों ही राशन उठाया था। मैं मतलब मेरे मम्मी पापा भी राशन का खर्चा देखते थे बहुत पहले, लेकिन अब मैं देखता हूँ तो जो राशन का खर्चा है वो दुगना हो गया है। जो पाँच सौ रुपये की चीज़ आती थी वो हज़ार रुपये की आने लगी है। तो महंगाई नहीं है तो क्या है? तो एक बहुत बड़ा मुद्दा है Madhya Pradesh का।
स्वास्थ्य की सुविधाओं को लेकर ग्रामीण लेवल पे Madhya Pradesh में क्या क्या स्थिति है?
मैं बताऊंगी, मैंने एक मोहगांव ब्लॉक, मतलब मैं मंडला डिस्ट्रिक्ट से आती हूँ, अ, मैंने देखा मोहगांव ब्लॉक में मेरी फैमिली की स्टोरी है वो। अ, तो वो डॉक्टर मतलब अ, उनकी डिलीवरी होने वाली थी और डॉक्टर पूरे दिन नहीं मिला उनको। तो उनको पूरा मतलब पचास साठ किलोमीटर दूर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में लाना पड़ा उनकी डिलीवरी के लिए। और वो आया ही नहीं डॉक्टर, नर्स लोग मतलब वो कर रही थी पर वो परेशान हो गई थी तो उनको वहाँ पर ट्रांसफ़र करना पड़ा, डॉक्टर मिला ही नहीं। तो मतलब ये स्वास्थ्य विभाग की खामी कह सकते हैं हम कि एक ब्लॉक में इतना बड़ा ब्लॉक है, वहाँ पे एक डॉक्टर भी नहीं है।
कई ऐसे ज़िले हैं जहाँ पे जिला अस्पतालों में वेंटिलेटर नहीं है। राजधानी में वेंटिलेटरों की संख्या इतनी कम है तो फिर आप सोचिए जो दूर दराज के ज़िले हैं, जहाँ पे छोटी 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 तहसीलें हैं, वहाँ पे क्या हालत रहे होंगे।
एम पी नगर में सिटी हॉस्पिटल है, वहाँ पर लोग आते हैं इंटर्न्स के लिए। मतलब मैं गई थी थोड़े दो तीन महीने पहले टाइफाइड का इंजेक्शन लगवाने के लिए। तो वहाँ पर इंटर्न जो नर्स थी वहाँ पर इंजेक्शन लगाने के लिए, वो लोग इंटर्न्स थी, उन लोग को इंजेक्शन लगाना भी नहीं आता था। उनके पास वो नहीं था जो रबड़ रहता है यहाँ पर बांधने को, जिससे कि आपकी क्या बोल मुझे हाँ नसें दिख जाती है, तो उनके पास वो नहीं था।
नसें दिखती हैं।
एक जन हाथ पकड़ रहा था, एक जन नीचे से पकड़ रहा था, फिर एक जन इंजेक्शन लगा रहा था और उसमें भी उन लोग को नस नहीं मिल रही थी।
तो अभी हम राज्य के बहुत सारे युवाओं से बात कर रहे थे जो कि राज्य के अलग अलग विधानसभाओं से आते हैं, कोई कॉलेज में है, कोई कॉलेज कंप्लीट करके नौकरी के लिए इंतज़ार कर रहा है। सबने अपना अपना मुद्दा बताया, कोई कह रहा था कि रोज़गार ज़रूरी है, कोई कह रहा था कि शिक्षा ज़रूरी है। हिंदू मुस्लिम धर्म के नाम से ज़्यादा ज़रूरी इनके लिए ये तमाम चीज़ें हैं और इन चीज़ों के साथ वो सत्रह तारीख को जाके अपना मतदान डालेंगे। Newslaundry देखते रहिए, हम और भी बाकी जगहों पे जाएंगे, Madhya Pradesh के अलग अलग हिस्सों में जाएंगे और आपके लिए खबरें लाएंगे। और ये सब हम कर पा रहे हैं क्योंकि हमें आपका सहयोग है। So Newslaundry dot com slash election fund पे जाइए और हमें कंट्रीब्यूट करिए। अपने कलीग प्रतीक गोयल के साथ मैं आशीष आनंद, Bhopal से।
पांच महत्वपूर्ण राज्यों में विधानसभा के चुनाव घोषित हो चुके हैं।
ऐसे में जरूरी है कि आप यानी न्यूज़ देखने और पढ़ने वाले मुद्दों की तह तक पहुंचे। ऐसे में आज ही Newslaundry dot com slash election fund पर जाएं।
तो सपोर्ट कीजिए स्वतंत्र मीडिया को ताकि आपको एजेंडा और पक्षपात से आज़ाद खबरें मिल सकें।